हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग Nepal को लेकर बात करने वाले हैं। Nepal को लेकर कई सारे लोगों ने गलत गलत वीडियो डाल दी है कि Nepal और भारत के बीच में फ़्लाइटें चालू हो गई है और जो लोग भी दुनिया के दूसरे देशों में ट्रैवल करके जाना चाहते हैं वो बाया Nepal होकर ट्रैवल करके जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आप पूरा बने रहें ताकि आपको पूरी जानकारी समझ में आ सके कि क्या सच में Nepal ने भारत से अपनी अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें चालू कर दी है और यदि चालू कर दी है तो कितनी फ़्लाइटें हैं, क्या आप ट्रैवल करके जा सकते हैं और कौन-कौन से देशों में आप ट्रैवल करके जा पाएंगे। ये पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपको पूरी जानकारी समझ में आ सके। उससे पहले फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो लाइक नहीं किया है, प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दें। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर सबसे पहले हम आपके साथ Nepal की गवर्नमेंट की तरफ से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उस नोटिफिकेशन को शेयर करना चाहेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो नोटिफिकेशन है ये सिविल एविएशन ऑफ Nepal ने जारी किया है। इसमें क्या लिखा है आपको यहाँ पर बता दें कि ये पूरी जो डिटेल जानकारी है उसमें तीन कंट्री का मेंशन किया गया है कि तीन कंट्री से Nepal की गवर्नमेंट एक जून से अपनी फ़्लाइटों को चालू करने वाली है। इन तीन कंट्री में कौन-कौन से देश शामिल हैं? पहला यहाँ पर चाइना है, फिर कतर और फिर टर्की। इन तीन देशों का नाम शामिल है। इन तीन देशों में आप ट्रैवल करके जा सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर बता दें कि इनमें जो फ़्लाइटें हैं वो सप्ताह में एक या दो फ़्लाइटें ही ऑपरेट की जाएंगी, ऐसी जानकारी इसमें लिखी हुई है। इसमें भारत का भी नाम शामिल है, लेकिन भारत में सप्ताह में केवल दो फ़्लाइटों को ही मेंशन किया गया है कि भारत से केवल सप्ताह में दो फ़्लाइटें ऑपरेट होंगी। इसके साथ साथ दोस्तों आपके साथ एक और नोटिफिकेशन शेयर करना चाहेंगे। ये भी नोटिफिकेशन जो है civil aviation authority of Nepal की तरफ से जारी किया गया है। इसमें आप देख सकते हैं कि कौन-कौन सी एयरलाइंस कंपनियों को मंजूरी मिली हुई है और सप्ताह में कितनी फ़्लाइटें ये ऑपरेट कर सकती हैं कौन-कौन से लोकेशंस के लिए। सो, सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं कि टर्किश एयरलाइंस को मंजूरी मिली हुई है। टर्किश एयरलाइंस जो है सप्ताह में एक फ़्लाइट ऑपरेट करेगी जो कि हर गुरुवार को रहेगा। इसके अलावा Nepal airlines को मंजूरी मिली हुई है, कतर एयरवेज को मंजूरी मिली हुई है और एयर इंडिया भी इस लिस्ट में शामिल है जो कि हर शुक्रवार को दिल्ली से काठमांडू और काठमांडू से दिल्ली फ़्लाइट को ऑपरेट करेगी। यानी कि आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि सप्ताह में केवल एक फ़्लाइट ही दिल्ली से काठमांडू के लिए ऑपरेट होने वाली है जो कि हर शुक्रवार को होगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपने समझ लिया होगा कि जो Nepal की गवर्नमेंट ने फ़्लाइटों को चालू किया है वो केवल तीन देशों से चालू किया है। पहला यहाँ पर चाइना है, फिर कतर और फिर टर्की से। ये तीन देश शामिल हैं जहाँ से Nepal की गवर्नमेंट ने रेगुलर बेसिस पर अपनी फ़्लाइटों को चालू किया है। और भारत के साथ जो है वो स्पेशल केवल सप्ताह में दो फ़्लाइटें हैं जो कि लिमिटेड तौर पर चालू किया गया है। तो यदि आप इस समय इस जानकारी में हैं कि आप Nepal में जाकर किसी दूसरी कंट्री में ट्रैवल करके जा सकते हैं, जैसे कि Dubai जा सकते हैं, Saudi जा सकते हैं, तो Dubai और Saudi के लिए अभी तक Nepal की गवर्नमेंट ने फ़्लाइटों को चालू नहीं किया है, जो कि इस नोटिफिकेशन से साफ-साफ समझ में आ रहा है। जो लोग भी यहाँ पर आपको वीडियो बनाकर जानकारी दे रहे हैं कि Nepal ने फ़्लाइटों को चालू कर दिया है और आप Dubai जा सकते हैं, Saudi जा सकते हैं, तो वो न्यूज़ पूरी तरीके से गलत है।
क्योंकि जो Nepal की गवर्नमेंट ने फ़्लाइटों को चालू किया है वो ना तो Dubai से चालू किया है, ना ही Saudi से चालू किया है, केवल तीन देशों से चालू किया है, जिसकी जानकारी हमने आपको वीडियो के माध्यम से दे दी है। उम्मीद है कि आपको वीडियो समझ में आ गई होगी। यदि आपके फिर भी कुछ सवाल रह गए हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी सही जानकारी समय पर मिल सके।